नमस्कार, केम छो हिंदुस्तानियों। बॉलीवुड की गटर से आज एक और टैलेंटेड सितारा हम लोगों से दूर हो गया और हम लोगों ने देख भी लिया मुंबई पुलिस की क्या औकात है और ये इंडस्ट्री कितनी हद तक गिरी है, वो हम लोगों ने तब देख लिया है। रिया चक्रवर्ती जैसी दो कौड़ी की नाचने वालियाँ आज रस्तों पे बेखौफ होके घूम रही है। ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जो अभी अपकमिंग जो ये मॉडलिंग करते हैं और जिनको बॉलीवुड एक मतलब ऐसा लगता है ये चकाचौंध वाली ग्लैमरस दुनिया है, ये इन लोगों के लिए बहुत बड़ा एक लेसन है। मैं अभी भी बोल रही हूँ लड़कियों के लिए स्पेशली, ये इतनी बड़ी गटर है जहाँ तुम लोग है ना आज से पाँच साल बाद राज कुंद्रा भी जिस मतलब स्कैंडल में पकड़ा गया है, अगर तुम्हें ये लगता है कि छोटी मोटी एडवर्टाइजमेंट में आकर तुम बहुत बड़ी स्टार बन जाओगी तो ये चीज़ ना अपने दिमाग से निकाल दो। मैं अभी भी बोल रही हूँ, कल को उठ के ना तुम या तो सी ग्रेड ब्लू फिल्मों में हीरोइन बनकर आ रही होगी या तो कमाठीपुरा में तुम धंधा करती नजर आओगी और तुम्हारे माँ बाप के सामने जाने की तुम लोगों की हैसियत नहीं रहेगी। ये गटर है ये बॉलीवुड। मतलब आज आप लोग देखो कि इन लोगों को किसी भी चीज़ की शर्म हया है नहीं ना, ये लोग हमारे समाज को कोई भी ऐसा इम्पोर्टेंट कभी इन लोगों से कुछ सीखने जैसा हम लोगों ने कतई देखा नहीं है। मतलब आज मलाइका अरोरा को देख लो, मतलब वो कहाँ अपने पति को छोड़ के कहाँ अर्जुन कपूर के साथ हनीमून के फोटो वोटो डाल रही है, मतलब उसका पति कहीं और मुंह मार रहा है। सैफ खान को देख लो जो उसके रिसेप्शन में आती है, जिसको वो बेटा बोलता है, वो आज उसके बच्चे पैदा कर रही है। मतलब इन लोगों को कतई मतलब प्यार या सम्मान, मतलब इन लोगों की ज़िंदगी में सिर्फ पैसा इम्पोर्टेंट है और पैसा कमाने के लिए ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं। और ये सो कॉल्ड जो निपोटिज्म वाला जो वर्ड था, ये लोग ने मतलब वॉश आउट कर दिया सुशांत के टाइम पे। मैं अभी भी बोल रही हूँ, सिद्धार्थ शुक्ला और सुशांत जैसे लोग जो बहुत कम उम्र में इतने टैलेंटेड थे कि बहुत आगे जा सकते थे, मैं अभी भी बोल रही हूँ बहुत अच्छे और स्मार्टली तरीके से इन लोगों को हटा दिया गया। मैं यही स्टेटमेंट दूंगी, लोग चाहे कुछ भी बोले, लेकिन ये बहुत ही स्मार्टली किया हुआ मतलब एक कांड है, ठीक है, जो टैलेंटेड लोगों को दबा देता है। और ये जो हीरो हीरोइन जो होते हैं उन उन लोगों को सिर्फ अपने बच्चों को ही इस इंडस्ट्री में रखना है। आप लोग मुझे एक बात बताओ, शाहरुख खान का बेटा मतलब ना अकल ना शक्ल, लेकिन वो अगर हीरो बन गया, ठीक है, तो वो चलेगा क्योंकि वो शाहरुख खान का बेटा है। आप लोग एक बात बताओ मेरे को, अजय देवगन के बच्चे आप देखो, ठीक है, लेकिन वो इंडस्ट्री में आएंगे भी चलेंगे भी। अनिल कपूर को आप लोग देखो, मतलब ये लोग इतने मतलब अनिल कपूर कोई सुपर डुपर मतलब हिट एक्टर नहीं था। तो कहाँ से ये लोग अपनी ज़िंदगी के इतने बड़े बड़े खर्चे निकाल रहे हैं? ऐसी कौन सी ताकतें हैं इनके पीछे कि उन लोगों की बेटियों की शादियों में करोड़ों, अब्जों, खरबों रुपए ये लोग खर्चा करते हैं? मतलब इंडस्ट्री में इतना वो सुपर डुपर हिट है भी नहीं। श्रीदेवी का भी जो मर्डर हुआ, उसको किस तरीके से दबा दिया गया, ये भी हम लोगों ने देखा। सुशांत के केस में तो नज़र के सामने सब कुछ था, फिर भी आज दो कौड़ी की नाचने वाली या बेखौफ होके घूम रही है, जैसे मैंने बोला, और जिसको जाना था वो चला गया। मैं अभी भी बोल रही हूँ माँ बाप बनना it's not a big deal, लेकिन अच्छे माँ बाप बनना it's a big deal. मैं अभी भी बोल रही हूँ, अगर आपको लगता है मेरा बच्चा तो बहुत टैलेंटेड है, वो तो मुंबई जाएगा, ऐसे you know struggle करेगा, उसको एडवर्टाइजमेंट मिलेंगे, आपका बेटा कहीं ना कहीं ऐसे ही पंखे पे लटकता होगा। या तो आपकी बेटी, मैं अभी भी बहुत गंदे शब्दों में बोलूँ तो आप अपनी बेटी को वैश्या बनाने का अगर आप सोच रहे हो तो ही इस बॉलीवुड की गटर में उसको भेजो। मैं अभी भी ये अगेन एंड अगेन बोल रही हूँ, बहुत सारे जो मेरे रेगुलर जो व्यूअर्स हैं उन लोगों ने मेरे बहुत से वीडियो में ये लाइन कॉमनली सुनी होगी, आपके बच्चों को कतई ये चीज़ें ना बताएं जब भी वो आप मूवी देखने जाओ कि ये हीरो है। उन लोगों के दिमाग में ना हीरो वाली जो एक जो इमेज होती है ना, वो इन गटर छापों की आप सेट मत करो। मैं अभी भी बोल रही हूँ, ये लोग मतलब इन लोगों, आप इस सीरियल्स को आप लोग बढ़ावा दे रहे हो, जो सीरियल में मतलब बीवी उसके मतलब जेठ के साथ घूम रही है, उसका देवर उसकी बहन से शादी कर रहा है, उसकी बहन अपने पुराने पति के दोस्त के साथ घूम रही है, और यही सब चीज़ों को आप लोग देख रहे हो, ये लोग चल रहे हैं। तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है ये चीज़ें हमें भी समाज में बदलाव लाने की ज़रूरत है। इन लोगों को यहीं पर अटकाना बहुत ज़रूरी है, वरना ऐसे टैलेंटेड लोग ना मरते रहेंगे। और ये जो गटर छाप जो लोग हैं जिनमें कतई टैलेंट नहीं है, वो लोग आते आगे आ जाएंगे। आप मुझे बताओ वरुण धवन में क्या खासियत है? मुझे तो आज तक उसमें कोई हीरो वाली क्वालिटी समझ में ही नहीं आई। सोनम कपूर मतलब ना अकल ना शक्ल, गधी एक नंबर की चल रही है। क्यों? क्योंकि उसका बाप हीरो था। सोनाक्षी सिन्हा को देख लो, किसी भी मूवी में आप लोग देखोगे उसकी एक्टिंग कतई नहीं होगी, हीरो के बेस पे चल जाती है। तो ऐसे लोग जो मतलब उनके माँ बाप के दम पे चल रहे हैं, मैं तो अक्षय कुमार के लिए भी बोल रही हूँ, लोगों को मतलब बहुत सारे लोग मेरे को बहुत सारी चीज़ें सुनाते हैं अक्षय कुमार के लिए, लेकिन अक्षय कुमार ने आज भी अपनी नागरिकता ना बैंकॉक वाली कैंसिल नहीं करी है, तो वो देश का हीरो सिर्फ फिल्मों में है, ठीक है, और जिसके उसको पैसे मिलते हैं, समझ में आ गया? मतलब उसको कोई ऐसा प्यार व्यार अगर देश से होता ना तो सुशांत के केस में वो लड़ता आगे आके। अक्षय कुमार ने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया, वो सबसे बड़ा सबूत था कि ये एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं, ठीक है। आप लोग देख लो, अमिताभ बच्चन को देख लो, उसने कभी भी कोई भी ऐसी डेथ मतलब कभी भी उसने कोई स्टेटमेंट उसका नहीं दिया होगा, क्योंकि वो तो है ही हरामी एक नंबर का। महानायक जो बनकर बैठा है, वो इतना समाज विरोधी इंसान है, मैं तो बोल रही हूँ। केबीसी में भी जब मेरे को पता चला कि वो, वो ये उमर खालिद, कन्हैया कुमार, उन लोगों को ऑप्शंस में हीरो बता रहा है, तभी मेरे को समझ में आ गया कि एक नंबर का नीच इंसान है अमिताभ बच्चन। तो ये सब इतने हरामी हैं, एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं। आपके बच्चों को इस गटर से दूर रखो और इनको हीरो, हीरोइन ये सब टैग्स ना दे। अपने देश के अगर सच्चे अगर कोई हीरो है तो वो हमारी आर्मी है। अगर अभी के जो हालात है उसमें हमारे जो हीरो हीरोइन अगर कोई है तो वो कोरोना के वॉरियर्स है, डॉक्टर्स है, जिन लोगों ने अपने मतलब इतने अपने परिवार को साइडलाइन करके भी लोगों की सेवा करी है, वो है समाज के सच्चे हीरो। इन लोगों को तो क्या है, तुम पाँच लाख फेंकोगे ना, ये नाचने वाली या तुम्हारे घर पर कपड़े उतार कर नाचेगी पाँच लाख में। तो ये तुम्हारे बच्चों को ना ये इमेज उनके दिमाग में मत डालो कि बेटा इस फिल्म का हीरो वरुण धवन है, इसकी हीरोइन सोनम कपूर है। मतलब ये ना दसवीं फेल कैटेगरी की पब्लिक है। तो मैं अभी भी बोल रही हूँ, टैलेंटेड जो अगर आपके बच्चे हैं वो इन लोगों को इस गटर में जाने से रोके। स्पेशली मुंबई के लोग, मतलब जिनको लगता है चकाचौंध ये वो स्टाइल में घूमना, फाइव स्टार में वैश्या बनकर रह जाओगी लड़कियों के लिए। और लड़कों को भी मैं बोल रही हूँ, तुमसे भी ये लोग है ना रात को खड़े रहकर लिफ्ट मंगवाने वाले धंधे करेंगे, तो इन लोगों से आप लोग दूर ही रहो। पैसों के लिए ना ये लोग कुछ भी स्टेटमेंट देते हैं, पैसों के लिए अपनी माँ को बहन बनाएंगे, बहन को भाभी बनाएंगे, ये धंधे इन लोगों के कॉमन है, ठीक है। सुजान ने भी ऋतिक रोशन से डिवोर्स ले लिया, पार्टी में देखो अपने बच्चों के साथ उसी के साथ चौंट के खड़ी रहती है। ये लोग आपके समाज को संदेश देंगे, आपको ये लग रहा है? तो सुशांत की मौत में अभी भी बोल रही हूँ, जस्टिस फॉर सुशांत जो चलाया था वो कहीं मतलब आप देखो कहीं अब दिख भी नहीं रहा है। रिया चक्रवर्ती भी घूम रही है, नए सुशांत को पटा भी रही होगी, उसके साथ सो भी गई होगी और उसकी करियर बहुत ऊपर तक जाएगी, ये भी आप लोग लिख के रख लो और आप ही लोग उसको थिएटर में देखने भी जाओगे। तो ऐसी दो कौड़ी की लड़कियों के पीछे अपना टाइम खराब ना करें, अपनी आने वाली पीढ़ी को इन लोगों के चक्कर में ना फंसाएं। मैं अभी भी बोल रही हूँ, उनको धर्म के संस्कार दो, ठीक है। आप लोग उनको अपने समाज को, अपने हिंदुत्व को आगे कैसे लाना है। अगर आपको लगता है कि यार हिंदुत्व हिंदुत्व क्या, अपने परिवार से रिलेटेड उन लोगों को आप उनके ही परवरिश करो, बट ये गटर की परवरिश उनको ना दे। ऐसा मेरा सभी जो जितने भी माँ बाप है, मैं हाथ जोड़ के उनको विनती करती हूँ, अपने बच्चों को इस गटर की दुनिया से दूर रखें। इससे ज़्यादा हम लोग और कोई संदेश नहीं दे सकते हैं। इतने सारे लोग अगर हमारे वीडियोस देखते हैं तो मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट कर सकती हूँ कि आप अपनी आगे आने वाली पीढ़ी को सुरक्षित रखें।
गटर से दूर रखें, वरना आपकी बेटियां भी धंधा करती हुई नज़र आएगी और आपके बेटे कहीं पंखे पे लटक रहे होंगे। तो ये चीज़ें ना करें, ठीक है। और सुशांत को आज भी मतलब लोग भले भूल गए होंगे, आज भी वो कहीं ना कहीं लोगों के दिलों में ज़िंदा है, क्योंकि वो सही टैलेंट था। मतलब इतनी कम उम्र में अपने टैलेंट से आगे आने वाला वो बंदा था। सिद्धार्थ शुक्ला भी उन्हीं में से एक था। लेकिन अगर सिद्धार्थ शुक्ला अपने कम उम्र में करियर में आगे आ जाता तो ये एक्टर्स के बच्चे, दो कौड़ी के बच्चे, ठीक है, वो लोग कभी आगे नहीं आ पाते। तो अभी देखना ये है कि किस तरीके से मस्का पॉलिश करके सजा धजा के इसका रीज़न बाहर आएगा, ठीक है, वो तो मीडिया वाले ही बता पाएंगे। बाकी तो मुंबई पुलिस पर तो आपको भरोसा है ही। Avani Hindustani की तरफ से वंदे मातरम, भारत माता की जय। ये मेरा ऑफिशियल चैनल है Avani Hindustani, उसको सब्सक्राइब करें। भारत माता की जय।